नमस्कार दोस्तों रादे रादे मेरी ब्लॉग चैनल में फिर से आपका बहुत-बहुत स्वाबत है आई होप आप सब अच्छे होंगे तो दोस्तों आज हम बनाने वाले काना जी के लिए ड्रेस तो इसके लिए मैंने देखिए पट्टी ली हुई है और मैंने एक अस्तर लगाने के लिए वाइट कलर का जो क लिए और फिर पलटके सिल रहे हुँ अस्तर नीचे आजाएगा दोस्तों हमारा और जो कपड़ा है काना जी का ड्रेस का वह उपर आ जागा यह देखिए सिलकी ऐसा हो गया है और क्रीम कलर की जो है वह अस्तर है तो बड़ी ही अच्छी लग रही है और दोस्तों यह मैंने साड़ी तीन इंचिस की चोड़ाई ली है और अब इसकी लंबाई लेंगे लंबाई कितनी है हमारी तो यह लंबाई है हमारी अब देखिए यह है साड़ी सकी 30 31 के करीव है और अब इसको अमें क्या करना है हम इसको प्लेट बना लेंगे लेंगे बनानी हमें ऐसे करके जितने आपके काना जी चोटे हैं या कितने नंपर के साएज से आपको कंमर की जो प्लेट है वह इसाफसे बनानी है तो मैं अपनी काना जी मेरे चार नमर वाले हैं तो मैं उसनी के हिसाब से यह प्लेट जो बना रही हूं ऐसे करके प्लेट हमें मैंने तैयार कर लिकियार कर लिए और यह जो ऐसे अस्तर लगा के बनाओ तो यह बजार से जल्दी उनमें बोकरम लगा होता है तो पूरे मंदर में ऐसे वाइट वाइट सा हो जाता है यह तीन इंच है साड़ी तीन इंच यह पट्टी है दोस्तों यह उपर के लिए है और यह देखिए यह भी यह साथ इंच पट्टी लंबाई है तो यह चोली है हमारी तो इसकी पट्टी है मैंने लिए हैं और देखिए इनको भी सिल लिया है मैंने अस्तर लगा के इनको सिलाए और एक दूसरी की ऊपर रखके मैंने अटेस्ट कर लिया है इनको और अब हम मैंने इसकी कमर की पट्टी बनाई है एक यह कमर की पट्टी को और हम और उसको नाब के चोली को वह और मैं इस भीन दे रहे हूं कि कमर की पट्टी भी से ले जा रही है ऑँ मैंने फिल्ट लगा रख़ी है जैसे वह ऐगिए यह उसने असतर लगाया है वह सि का कपड़े का जैसे और जैसे और अट तरह से बेल्ट और वू लगके तयार हो गई है दूस्तों तो यह आसानी से पहनाने वाली जो ड्रेस है अच्छी से पहन जा रही है और यह देखे कितनी बड़िया लग रहे हैं देखने में बड़ी शुंदर है यह मेरे पास कपड़ा बचा हुआ रखा था बहुत दिन से त तो कैसे भी कर लीजी आपको जैसा अच्छा लगे वैसा तो यह देखी ऐसे पलटकी ऐसी लग रही है और भी मैं इसके उपर थोड़े से यह नमूने से होते हैं ऐसे कमगूरे टाइप के चोली की उपर वो और लगाऊंगी तो जिससे थोड़ी सी जो है सो थोड़ा सा वो मैं इसको बाद लाट दूंगी मैं समया लगारी देखी मैं मैं इसको कमगूरे लगारी हूँ तो यह जाएंगे टो बड़े अच्छी लगेंगे बाहा के ऊपर लगा चांगे यमीरे और यहिड़ेस हो लाए सकते हैं रंगी ने रंगी लगा दीजिए नहीं है अधिकतर क्या होता है कि गोल्डन जो लेस होती है वो हर एक में काम आ जाती है तो मैंने इसमें इस्तिमाल किया है गोल्डन लेस देखिए गोल्डन लेस मैंने लगा दीए और ज्यादा मेरे को एकदम कचर मचर सा हो जाता है तो मु सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और देखिए काना जी की ड्रेस में मेरा व्लॉग चैनल है दोस्तों इसलिए मैं जो भी है कुछ न कुछ ऐसे जो अपनी तरफ से मेरे जो घर में जो हमारे होता है वही मैं डालती रहती हूँ जैसे हमारे कपड़े हैं काना जी के कपड़े हैं घर का है तो लोग में हमके कोई भी चीज डाल सकते हैं तो मैंने आज यह अपने काना जी के लिए ड्रेस से लिए तो मैंने वह आपको डाल के दिखाई गया क्योंकि काना जी के लिए मैं बाहर से कोई चीज ऐसी नहीं लाती पट्टी पाइसे जिस्सें तरूदर नहीं जाए यह देके यह लगा दिया मैंने इस पर इंग इसको एश कर सक्षि के स्क्षा लगा आया हुआ को मैंने ऐसी ही टोपी हो गया तो जलार लग रहे अब इने के बाल पना देंगे हम है augen कि बाल मिरे पस और भी रखें बड़े-बड़े बाले इन बालों को मैं रोज लगाती हूं अगर मेरे कानजी यो कानजी की ड्रेस आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करे गाव सेर करेंगा दोस्तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार राधे राधे मैं तो प्रेम से एक बार बोल दिये श्री राधे राधे झाल झाल